Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए farm machinery and power का एक numerical बताने वाला हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट numerical दोस्तों, ऐसा numerical बार बार एग्जाम पूछता है। तो ये जब जैसा पहले मैं numerical बता रहा था उससे थोड़ा सा हार्ड रहेगा और इसके बाद जो बताऊंगा वह इससे भी ज़्यादा हार्ड रहेगा। तो मतलब दोस्तों, अब पहले हम लोगों ने आसान आसान जो numerical था उनको देख लिया, अब थोड़ा जो हार्ड हार्ड है उनको भी हम लोग देख लेंगे ताकि एग्जाम में कोई परेशानी न हो। तो चलिए सवाल को पढ़ते हैं और देखते हैं क्या दिया गया है। Calculate the B H P of a four stroke cycle I C engine which has cylinder bore of fourteen centimetre, stroke length of सोलह सेंटीमीटर, क्रैंक शाफ्ट स्पीड ग्यारह सौ R P M, frictional horse power तीस एंड मीन इफेक्टिव प्रेशर आठ के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। दोस्तों क्या बताया जा रहा है कि एक four cylinder four stroke IC engine के बी एच पी की गणना कीजिए, जहां सिलेंडर का बोर चौदह सेंटीमीटर, स्ट्रोक की लंबाई सोलह सेंटीमीटर, क्रैंक शाफ्ट की गति ग्यारह सौ आर पी एम और जो दोस्तों एफ एच पी होता है फ्रिक्शनल हॉर्स पावर वह तीस दिया गया है और मीन इफेक्टिव प्रेशर जो दोस्तों औसत प्रभावी दाब होता है वह दिया गया है आठ के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसमें क्या निकालना है, बी एच पी ज्ञात करना है। बी एच पी हमें कैसे निकालना है, फ्रिक्शनल हॉर्स पावर यहाँ पर दिया गया है एफ एच पी, तो ये एफ एच पी वाले फार्मूले से भी हम लोग निकालेंगे क्या, बी एच पी। तो अभी लगाएंगे आप लोग, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख लेंगे दिया क्या है। तो फार्मूला क्या होता है I H P का, I H P का फार्मूला होता है I H P is equal to P L A N upon forty five hundred into N by two four stroke cycle engine के लिए। तो हमें क्या क्या चाहिए, पी चाहिए, एल चाहिए, ए चाहिए और एन चाहिए। तो देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा प्रेशर यहाँ पर देखिए नीचे दिया गया है, प्रेशर कितना दिया गया है, आठ, आठ के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर ये प्रेशर दिया गया है। लेंथ कितनी दी गई है, तो स्ट्रोक की लंबाई सोलह सेंटीमीटर दी गई है, सोलह सेंटीमीटर। तो इसको मीटर में बदलेंगे तो हो जाएगा सोलह बट्टा सौ। क्यों? क्योंकि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, तो सोलह बट्टा सौ मीटर हो जाएगा, या इसको लिख सकते हैं जीरो दशमलव एक छः। एरिया कितनी दी गई है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं सिलेंडर का बोर चौदह सेंटीमीटर। तो दोस्तों डायमीटर, बोर को हमेशा डायमीटर मानते हैं, तो कितना दिया गया है, चौदह सेंटीमीटर दिया गया है। लेकिन दोस्तों ये एरिया नहीं है, डायमीटर में दिया गया है। तो हमारे एरिया का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि दोस्तों जो डायमीटर होता है वह आर जो होता है वह डायमीटर का दो गुना होता है। तो क्या हो जाएगा, पाई का मान कितना है, बाईस बट्टा एरिया बराबर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि पाई का मान बाईस बट्टा सात और दोस्तों जो आर है वह डायमीटर का दुगना होता है, इसलिए चौदह बट्टा दो कर देंगे, इसका होल स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों इसको काट देंगे यहीं पे, बाईस बट्टा सात गुणे सात का होल स्क्वायर। अब कितना हो जाएगा, बाईस गुणे उनचास बट्टा सात, तो सात से इसको काट देंगे तो हो जाएगा बाईस गुणे सात मतलब एक सौ चौवन। एक सौ चौवन हमारी जो एरिया है वह निकल के आ गया है। एरिया कितना निकल के आ गया है, एक सौ चौवन। कैसे आया मैं फिर से बताऊंगा आप लोगों को। एक सौ चौवन सेंटीमीटर हमारा एरिया जो है वो आ गया। नंबर ऑफ आरपीएम कितना दिया गया है, ग्यारह सौ आरपीएम, ग्यारह सौ आरपीएम। तो हमें सब कुछ पता चल गया। मैं बता देता हूँ कितना कितना सब पता चला है। प्रेशर जो हमें पता चला है वो पता चला है आठ के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। लेंथ पता चला है जीरो दशमलव एक छः मीटर। एरिया पता चला है कितना, एक सौ चौवन सेंटीमीटर। और नंबर ऑफ आरपीएम ग्यारह सौ, ग्यारह सौ आरपीएम। तो अब हम इसको फार्मूले पर रख देंगे। इसको दोस्तों हम लोग फार्मूले पर रख देते हैं, तो देख लेते हैं कितना आता है। फार्मूला है P L A N upon forty five hundred. तो आप लोग यहाँ से पी का मान देख सकते हैं कितना है, आठ के जी। तो पी बराबर है आठ गुणे लेंथ कितनी है, लेंथ है जीरो दशमलव एक छः मीटर, तो जीरो दशमलव एक छः। एरिया कितना हम लोगों ने निकाला अभी एक सौ चौवन, नंबर ऑफ आरपीएम ग्यारह सौ। दोस्तों यहाँ पे एन बाई टू रहेगा, 4 stroke cycle engine है तो। अपान में कितना हो जाएगा forty five hundred into N कितना कितने सिलेंडर वाला है दोस्तों इंजन, तो 4 strokeengine है, तो यहाँ पे चार बट्टा दो हो जाएगा। तो यहाँ से चार से दो को काट देंगे और यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो को यहाँ पे काट देंगे। अब दोस्तों मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो आठ का मल्टीप्लाई दो में कर देंगे तो हो जाएगा सोलह गुणे जीरो दशमलव एक छः गुणे एक सौ चौवन गुणे ग्यारह बट्टा पैंतालीस। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आया है सोलह गुणे जीरो दशमलव एक छः गुणे एक सौ चौवन गुणे ग्यारह बट्टा पैंतालीस। तो अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा चार सौ तैंतीस दशमलव छः चार बट्टा में कितना है पैंतालीस। अब इसमें जब पैंतालीस से भाग देंगे तो मैं सब कुछ कर लिया हूँ पहले से, तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी कर दे रहा हूँ, आप लोग कर लीजिएगा, नहीं तो सवाल काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसमें इसका भाग देंगे तो आ जाएगा छियानवे दशमलव तीन छः नौ सात, या इसको लिख सकते हैं छियानवे दशमलव चार। तो दोस्तों यही दो छियानवे दशमलव चार है, ये हमारा आई एच पी निकल के आ गया। क्या निकल के आ गया दोस्तों? I H P. I H P का मतलब होता है इंडिकेटेड हार्स पावर। तो अब आप लोगों को बी एच पी निकालना है, तो आई एच पी बराबर क्या होता है? आई एच पी बराबर होता है B H P plus F H P. तो हमें बी एच पी निकालना है, तो बी एच पी बराबर क्या हो जाएगा? बी एच पी बराबर I H P minus F H P. तो बी एच पी बराबर आई एच पी हम लोगों को निकला कितना भी छियानवे दशमलव चार, और एफ एच पी कितना है सवाल मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं F H P frictional horse power, frictional horse power कितना दिया गया है? तीस दिया गया है। तो उसमें से तीस घटा लेंगे तो एच एफ एच पी कितना दिया गया था? तीस। जब इसमें से तीस घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा? तो आ जाएगा छाछठ दशमलव तीन छः, सॉरी छाछठ दशमलव चार। तो यही हमारा बी एच पी निकल के आ गया। अब कैसे लगा है आप लोगों को फिर से मैं दिखा देता हूँ, पी डी एफ भी मैंने बनाया हुआ है पहले से। तो हम लोग सबसे पहले सूत्र से देखेंगे। तो सूत्र क्या है, पहले एक बार सवाल देख लेते हैं फिर से। तो सवाल दिया गया है calculate the B H P of a four stroke four cylinder I C engine which has cylinder bore of चौदह centimetre, stroke length of सोलह सेंटीमीटर, क्रैंक शाफ्ट स्पीड ऑफ ग्यारह सौ R P M, frictional horse power F H P तीस सेंटीमीटर सॉरी तीस एंड मीन इफेक्टिव प्रेशर आठ के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दोस्तों क्या दिया गया है? दिया गया है एक 4 स्ट्रोक सिलेंडर है, आईसी इंजन है, जिसके बी एच पी की गणना करना है, जहां सिलेंडर का बोर चौदह सेंटीमीटर, स्ट्रोक की लंबाई सोलह सेंटीमीटर, क्रैंक शाफ्ट की गति ग्यारह सौ आर पी एम और घर्षण अश्व शक्ति या एफ एच पी जिसे कहते हैं वह तीस और औसत प्रभावी दाब आठ के जी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर है। अब हम लोग लगाते हैं सवाल। एफ एच पी निकाल सॉरी बी एच पी निकालने के लिए सबसे पहले हमें आई एच पी निकालना होगा। तो आई एच पी कितना है? आई एच पी बराबर होता है P L A N upon forty five hundred into N by two four stroke cycle engine के लिए। तो अब हम सबसे पहले पी, उसमें से सवाल में हमने देखा था कि पी बराबर था आठ के जी प्रति सेंटीमीटर सेंटीमीटर स्क्वायर, लेंथ दिया गया था सोलह सेंटीमीटर, तो इसको मीटर में बदलेंगे तो हो जाएगा सोलह बट्टा सौ सेंटीमीटर, सोलह बट्टा सौ सॉरी सोलह बट्टा सौ मीटर। फिर इसको जब सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा जीरो दशमलव एक छः मीटर। फिर हमें एरिया निकालनी है, तो एरिया दोस्तों उसमें नहीं दिया गया था, उसमें डायमीटर दिया गया था कितना, चौदह। तो जो डायमीटर होता है वह त्रिज्या जो होती है, रेडियस होती है, उसका आधा होता है डायमीटर। तो यहाँ पे चौदह बट्टा दो हमने किया तो आ गया सात, तो आर की मान कितना आ गया सात। तो पाई आर स्क्वायर दोस्तों एरिया बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, तो बाईस बट्टा सात गुणे सात का जब होल स्क्वायर मैंने किया तो आ गया कितना, बाईस गुणे उनचास बट्टा सात। फिर सात से उनचास को काटा तो कितना आ गया, बाईस गुणे सात हो गया। बाईस में जब सात का मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया, एक सौ चौवन सेंटीमीटर।
यहाँ तक आप लोग समझ में आ गया होगा। फिर उसके बाद दोस्तों नंबर ऑफ आरपीएम दिया गया है ग्यारह सौ, ग्यारह सौ आरपीएम दिया गया है नंबर ऑफ आरपीएम। और कितने स्ट्रोक वाला सिलेंडर दोस्तों, कितने सिलेंडर वाला इंजन है, तो चार सिलेंडर वाला। तो स्मॉल एन का मान जो हो गया वो चार हो गया। अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पे हमने सबका मान रख दिया, पी का मान आठ, एल का मान जीरो दशमलव एक छः, ए का मान एक सौ चौवन, नंबर ऑफ आरपीएम एक हज़ार और दोस्तों फोर स्ट्रोक फोर सिलेंडर वाला इंजन है तो फोर अपान में टू हो गया। इसके बाद दोस्तों नीचे फोर्टी फाइव हंड्रेड, तो डबल जीरो से यहाँ से डबल जीरो काट दिया, दो से चार को काट दिया तो यहाँ पे बचा दो, दो का इस आठ में मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ पे हो गया सोलह। इसके बाद सी जीरो दशमलव एक छः, फिर एक सौ चौवन गुणे ग्यारह, यहाँ से दोस्तों सब कुछ लिख लिया। अपार नीचे भी दोस्तों फोर्टी फाइव बचा है। तो अब इन सभी का आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा चार सौ छत सॉरी चार हज़ार तीन सौ छत्तीस दशमलव छः चार, चार हज़ार तीन सौ छत्तीस दशमलव छः चार बट्टे में पैंतालीस है। तो इससे जब दोस्तों इसमें भाग देंगे तो आ जाएगा छियानवे दशमलव तीन छः नौ सात। इसको हम लिख सकते हैं छियानवे दशमलव चार, या इसको भी रहने देंगे तो अभी सवाल गलत नहीं होगी। अब दोस्तों हमारी जो आई एच पी वो निकल के आगे कितना, छियानवे दशमलव तीन छः नौ सात। अब आई एच पी बराबर होता है B H P plus F H P, तो हमें बी एच पी ज्ञात करना है तो बी एच पी बराबर क्या हो जाएगा, I H P minus F H P. तो आई एच पी हमने निकाला अभी छियानवे दशमलव तीन छः नौ सात माइनस तीस कर देंगे तो आ जाएगा छाछठ दशमलव तीन छः नौ सात, जो कि बी एच पी का मान है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सवाल समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।